किसान साथियों, मैं फाजिलका की अबोहर तहसील में हूँ। इस वक्त एक बाग में खड़ा हूँ। मुझे नहीं पता इस गांव का क्या नाम है, अभी आपको मिलवाएंगे। ये इन्हें तो जानता हूँ, ये पंकज सिहाग हैं, तो ये मुझे जानते हैं। ये जो चिर परिचित आपने देखे होंगे विनोद सिहाग जी हैं। और दार जी के बेटे कनाडा में हैं, तो उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया था पिछली बार और यहाँ आने के लिए कहा था। तो इसमें थोड़ी समस्या थी और केवल एक पौधे में मुझे नीमाटोड मिला था, तो कुछ उपाय बताए। तो आइए अब दार जी से जानते हैं, वो उनका परिचय लेंगे और उन्होंने क्या काम किया और अब कैसा लग रहा है। ये दूसरी बार आया हूँ मैं, पहली बार अगस्त में आया था, साथ में सितंबर में मैं आया था और वहाँ बैठे बैठे इन्होंने कार्य कराए।
सितंबर में
चलो इनसे बात। सत श्री अकाल सरदार जी।
ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
हाँ, अपना परिचय दो किसानों को।
ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਕੈਨੇਡਾ ਗਏ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਣ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਦਵਾਈ ਦੱਸੀ ਉਹ ਅਸੀਂ ਦਵਾਈ ਪਾਈ।
हाँ,
ਦਵਾਈ ਪਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਾਗ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਪਿਆ।
ये कौन सी जगह है?
ਇਹ ਕੱਟਿਆਂ ਵਾਲੀ ਪਿੰਡ ਹੈ ਜੀ, ਮਲੋਟ ਦੇ ਨਾਲ ਪੈਂਦਾ।
कटिया वाली, मलोट के दौरान।
ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਮਲੋਟ ਕੇ ਸਾਥ।
अच्छा, कितने एकड़ में है ये बाग आपका?
ਇਹ ਅ, ਸਵਾ ਤਿੰਨ ਕਿੱਲਾ ਹੈ।
सवा तीन किला है इसमें।
ਹਾਂਜੀ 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 ਹਾਂਜੀ।
ये कौन सा अमरूद, जरा बताओ इसके बारे में, कब लगाया था?
ਹਸਾ ਹਿਸਾਰ ਸਫ- हिसार सफेदा है।
अच्छा,
ਇਹਨੂੰ 2 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਲਗਾਏ ਨੂੰ, जनवरी के महीने में लगाया था, 2 साल एक महीना हो गया इसको।
दो साल एक महीना में।
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ।
तो आपके पौधों में जब मैं सितंबर में आया कैसा लग रहा था आपको, कैसे थे पौधे?
ਹਾਂ, ਉਦੋਂ ਦਾ ਬਾਗ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਦਵਾਈ ਪਵਾਈ ਉਹ ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਪਿਆ।
उसके बाद आप खुश हैं?
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ।
चल गया। अच्छा, उस टाइम कैसा रुका हुआ था बाग जो है ना?
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਉਹ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਦੋਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਖਿਆ ਗਰਮੀ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਬਾਗ ਰੁਕਿਆ ਖੜਾ ਸੀ।
हाँ हाँ
ਹਾਂ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਨੀਮਾ ਤੋੜ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਦਵਾਈ ਪਵਾਈ, ਜੋ ਰੂੜੀ ਰਾੜੀ ਪਵਾਈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਪਿਆ।
हाँ।
ਹੋਰ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋਗੇ।
किसान साथियों, इनके जो हैं मैंने काफ़ी पौधे चेक किए थे, एक पौधे में मुझे नीमाटोड मिला था। तो चूंकि ये देखिए इनके पास ड्रिप नहीं है, फ्लड से इन्होंने ये इरिगेशन करते हैं, नाली से खुला पानी देते हैं, और उसमें नीमाटोड की ये होती है कि वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल कर सकता है। तो मैंने थोड़ा पूरे खेत का ट्रीटमेंट कराया, फिर इसमें जो है ना रूड़ी का खाद, रूड़ी बोलते हैं जो रूड़ी का खाद डलवाया और जो गोबर की खाद बोलते हैं, और इसकी निराई गुड़ाई कराई, और फिर जो है इसमें ये थोड़ी थोड़ी मिट्टी लगवाई, और अब पौधे तब से बहुत अच्छी बढ़वार ले सकते हैं।
ਆ ਮਿੱਟੀ ਲਾਈ।
तो दार जी मेरे पीछे थे, <laughs> मतलब जो है इनके बेटे मुझसे हर एक हफ्ता पहले उन्हें पता था कि त्यागी जी छब्बीस सत्ताईस को फाजिलका में होंगे, तो रोज़ बात करते थे कि मेरे घर पे ज़रूर जाइए और देखिए एक बार जो है ना।
मुझे इससे ज़्यादा कोई खुशी नहीं मिलती कि जब बाग सही हो जाता है, चूँकि जिस पौधे का इलाज करते हो आप सही हो जाता है। तो मैंने बहुत ही हल्का सा इलाज कराया था और अब अभी थोड़े दिनों बाद और फिर दिखाऊंगा कि ये बाग कैसे होंगे। अभी इसकी कटिंग होगी और ये ये कटिंग का मौसम है, हल्की करके, और खाद लगाने का मौसम है जो लोग बरसात की फसल लेना चाहते हैं। तो अब ये फसल लेंगे और इसमें फिर हम सर्दियों की भी फसल लेंगे। और कुछ संदेश देना चाहेंगे आप किसान साथियों को?
ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਰਾਏ ਲੈ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰੋ ਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਿਜ਼ਲਟ ਮਿਲੂਗਾ।
हाँ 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 हाँ।
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ।
जब भी आप कोई काम करते हैं तो कुछ अच्छे लोग मिलते हैं जो आपकी बात की सराहना करते हैं, कुछ मुझे गाली भी देते हैं, तो काफ़ी वो भी करते हैं। चलो इनसे बातों से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो मैं आज इनके यहाँ पर मिलने आया हूँ और अगर कोई भाई आसपास हो तो इनसे आकर मिल भी सकता है। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।